हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, अगर आपने NEET 2020 का एग्ज़ाम दिया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET 2020 की Expected Cutoff के बारे में। MBBS government and private college की कट ऑफ क्या रहेगी, BDS government and private college की कट ऑफ स्टेट वाइज क्या रहेगी, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। सबसे स्टिक कट ऑफ आपको इस वीडियो में बताएंगे और क्या रिजल्ट आपका जो है 25 सितंबर को आ जाएगा। तो इस वीडियो में हम बहुत सारी चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है मेरी हर बार की तरह कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, उसके बाद बेल बटन को जरूर दबाएं, क्योंकि NEET 2020 से जुड़ी पल पल की अपडेट हम आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर प्रोवाइड करवाएंगे। काउंसलिंग कैसे होती है, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना होते हैं, कैसे उसमें कॉलेज प्रेफरेंस अगर आप ठीक से करते हैं तो आप कॉलेज कम नंबरों पर भी लेने में सफल हो पाएंगे। तो सब चीज़ें जो है आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी। और अगर आप फ्रेशर स्टूडेंट हैं, आपके बार पहली बार NEET का एग्जाम दिया है, तो ये हमारा चैनल जो है ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको इससे बहुत सारी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए अब ज़्यादा देर नहीं करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं NEET 2020 के Expected Cutoff state wise की। तो दोस्तों सबसे पहले हम यूपी की बात करेंगे। देखिएगा ऑल इंडिया कोटा के ऊपर जो आपकी कट ऑफ जनरल कैटेगरी की रहेगी दोस्तों, लास्ट ईयर 2019 में जो रही थी वो थी 592 और स्टेट कोटा की मैं बात करूँ तो 575 रही थी। लेकिन दोस्तों अब की बार मैं एग्जाम लेवल की बात करूँ तो 2019 के कंपैरिजन में थोड़ा ईजी एग्जाम आया है, लेकिन उसी और हम दूसरी ओर देखते हैं तो आपका एग्जाम अब की बार डिले बहुत ज़्यादा हो गया है और डिले का इफेक्ट हमेशा इन्वर्स होता है, कट ऑफ आपकी हमेशा गिरती है, क्योंकि टू ट्वेंटी फिफ्टीन में आपका जो NEET का एग्ज़ाम, जो A I P M T exam है वो दूसरी बार हुआ था जब, तो उस टाइम जो है आपका कट ऑफ कम गया था। और साथ में 2016 में NEET का एग्ज़ाम जब हुआ था डिले, तो उसके बाद भी जो है आपकी कट ऑफ जो है वो कम ही हुई थी। तो उसी कंपैरिजन में बात करूँ तो आपकी अब की बार भी कट ऑफ जो है ऑल इंडिया कोटा की वो 590 से 600 के इन बिटवीन ही रहने वाली है। स्टेट कोटा की मैं बात करूँ तो वो भी 580 के अराउंड ही आपकी कट ऑफ रहने वाली है, मतलब कि प्लस फाइव नंबर आपको इसमें ऐड कर लेना है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में बात करूँ तो ऑल इंडिया कोटा का हमारे पास कोई डाटा नहीं है, लेकिन 575 स्टेट कोटा की आपकी कट ऑफ 2019 में रही थी, जो अब की बार 580 पर चली जाएगी। इसी प्रकार ओबीसी की है, ओबीसी में और जनरल कैटेगरी में इतना ज़्यादा फर्क होता नहीं है, लेकिन वो जो फ़र्क आता है वो फाइव टू टेन मार्क्स का ही आता है। तो 580 के अराउंड जो है अब की बार भी कट ऑफ रह सकती है ओबीसी कैटेगरी की। ऐसी कैटेगरी की मैं बात करूँ तो चार सौ बयासी गई थी 2019 में ऑल इंडिया कोटा की, लेकिन अब की बार जो है ये 490 क्रॉस कर जाएगी। और स्टेट कोटा की मैं बात करूँ तो ये जो है 420 जो है क्रॉस कर जाएगी अब की बार 2020 में। एसटी कैटेगरी में बात करूँ तो 458 गई थी ऑल इंडिया कोटा की, लेकिन अब की बार जो है ये 460 से 470 के इन बिटवीन रहने वाली है। और स्टेट कोटा की मैं बात करूँ 228 गई थी, लेकिन अब की बार ये 250 तक जा सकती है। इसी प्रकार अब हम बात करते हैं BDS कॉलेज की कट ऑफ क्या रह सकती है। तो BDS कॉलेज की मैं बताऊं आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए तो 571 गई थी जनरल कैटेगरी की ऑल इंडिया कोटा की, तो अब की बार भी जो है ये 570 के अराउंड ही रहने वाली है। स्टेट कोटा की मैं बात करूँ तो 525 गई थी जनरल कैटेगरी की, जो अब की बार जो है 530 के क्रॉस होगी। और अब की बार मैं बात करूँ एससी कैटेगरी की तो चार सौ सैंतालीस गई थी 2019 में, लेकिन अब की बार 2020 में ये 450 क्रॉस कर जाएगी। और यहाँ पर 432 जो स्टेट कोटा की गई थी ये जो है 440 क्रॉस कर जाएगी। और 427 जो ऑल इंडिया कोटा की एसटी कैटेगरी की गई थी 2019 में, वो अब की बार इतनी ही रहने वाली है लगभग। और तीन सौ इक्यासी जो स्टेट कोटा गई थी ये भी इतनी ही कट ऑफ आपकी रहने वाली है, ज़्यादा नहीं जाने वाली। तो यहाँ पर आप जरूर ट्राई करें। साथ में बात करते हैं दोस्तों private कॉलेज की कट ऑफ क्या रह सकती है NEET 2020 के लिए। तो MBBS की मैं बात करूं तो जनरल कैटेगरी के अंदर पिछली बार 2019 में 157 पर एडमिशन हो गया था, मतलब कि 157 के ऊपर भी private कॉलेज आपको मिल जाएगा। लेकिन कंडीशन ये है कि आपके पास पैसा बहुत होना चाहिए। अगर आप पर ईयर 10 से 20 लैक्स रुपए खर्च कर सकते हैं तो आप जो है private कॉलेज में एडमिशन ज़रूर ले सकते हैं, कम नंबरों पर भी बहुत ईजिली से। और अगर आप BDS कॉलेज की मैं बात करूं जनरल कैटेगरी की, जो लास्ट ईयर कट ऑफ गई थी 107 पर, मतलब पासिंग मार्क्स पर जो है आपकी कट ऑफ थी, लेकिन आपके पास मेन चीज़ ये है कि रुपया होना ज़रूरी है। अगर आपके पास रुपया है तो आपको जो है ईजिली गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों ये हमने बात की है यूपी की, और आगे आने वाली वीडियोज़ में हम और स्टेट्स की बात करेंगे। अगर आपको स्पेशल किसी स्टेट पर वीडियो चाहिए है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। और साथ में दोस्तों एक और बात बता दें तो रिजल्ट की, रिजल्ट जो है आपका वैसे तो वन मंथ लग जाता है आने में, लेकिन अब की बार एग्जाम डिले हुआ है तो 25 सितंबर के आसपास आपका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाना चाहिए। बाकी देखते हैं क्या रहता है, 25 सितंबर तक आपका रिजल्ट जो है मेरे ख्याल से आ जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।